Hello guys, good morning, good morning, good morning. तो गाइस बिल्कुल राइट टाइम पे घड़ी में बज गया बारह और मैं आ चुकी हूँ आप लोगों के लिए प्यारा सा सेशन लेके। और आज आप सबको पता है कि आज बायोलॉजी का दिन है, क्योंकि मंडे एंड ट्यूसडे हम लोगों ने बायोलॉजी के लिए रखे हैं और मैं बहुत ही प्यारे क्वेश्चंस का कलेक्शंस लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बायो के लिए। जी हाँ, तो defence adda पे आप सबका welcome, जय हिंद, जय महाकाल। और बस करते हैं सेशन को स्टार्ट। चलो जी, तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस जो आपको चीज ध्यान रखनी है वो क्या याद रखनी है कि आज है मंडे। जी हाँ, और मंडे ट्यूसडे हम लोग क्या करेंगे मैम? मंडे ट्यूसडे हम लोग बायो पढ़ेंगे। तो क्या आप बायो के धुआंधार सेशन के लिए तैयार है? जैसे कि कल हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस बायो के देखे थे, आज भी आपको कुछ मिलते जुलते क्वेश्चंस बायो को देखने को मिलेंगे। तो जय हिंद, जय महाकाल, गुड मॉर्निंग। और फटाफट सेशन को जुड़ना स्टार्ट करो, क्लास को में लाइव आना स्टार्ट करो, क्योंकि मैं बिल्कुल राइट टाइम पे आप लोगों के लिए सेशन लेके आ चुकी हूँ। और defence adda पे आप है मेरे साथ साइंस बाय निहारिका राठौर मैम में। और मैंने आपको बताया था कि एक मार्च से नया CDS का बैच भी लॉन्च हो रहा है, तो आप उस बैच को परचेज करने के लिए कोड यूज करेंगे वाई फोर थ्री वन और आपको मिलेगा सेवेंटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट। जी हाँ, आपको मिलेगा सेवेंटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट। और इसी के साथ क्या आप तैयार हैं आज के पच्चीस बेहतरीन क्वेश्चन के लिए? क्या आप तैयार हैं? एक बार लिख दो कि yes ma'am we are ready, thumbs up दे दो फटाफट से, फिर मैं क्वेश्चंस की झड़ी लगाना स्टार्ट करती हूँ। लिख दो yes ma'am we are ready, फिर मैं करती हूँ क्लास को स्टार्ट। जी हाँ, सेशन स्टार्ट है। और उपासना जी, जय हिंद my dear Upasana. Shubham आ चुके हैं, फौजी गौरव भी आ चुके हैं। तो क्या आप तैयार है सेशन के लिए? इस प्यारे से अमेजिंग से सेशन के लिए आप लोग तैयार है? बिल्कुल जी, क्योंकि ये डिफेंस वॉरियर्स है, ये हमेशा तैयार रहते हैं। अब question number one, penicillin is extracted from. Penicillin क्या है मैम? इसको हम क्या बोलते हैं मैम? ये आपका फर्स्ट एंटीबायोटिक है। जी हाँ, ये फर्स्ट एंटीबायोटिक है। जी हाँ मैम, ये फर्स्ट एंटीबायोटिक है। जी हाँ, अब एक तो क्वेश्चन आप लोग बताएंगे कि इसकी डिस्कवरी किसने करी, एक तो क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे कि इसकी डिस्कवरी किसने करी, दूसरा बताएंगे कि जब इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं तो कहाँ से करते हैं, माय डियर वो लाइकन से करते हैं, वो फंगस से करते हैं, वो एल्गे से करते हैं या वो ईस्ट से करते हैं। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का बेहतरीन सा राइट आंसर क्या आ जाएगा। मैंने आप लोगों से दो क्वेश्चन पूछे। जी हाँ मैम, वी आर रेडी, बिल्कुल जी। चलिए तो बताइए बताइए बच्चा, इस दोनों क्वेश्चन के राइट आंसर बताइए जल्दी से। जी हाँ, दोनों क्वेश्चन के राइट आंसर बता दीजिए।
जल्दी जल्दी बताइए। एक तो आप बताएंगे मैम डिस्कवरी, तो बच्चा अगर हम डिस्कवरी की बात करते हैं, अगर हम डिस्कवरी की बात करेंगे तो नाम क्या आता है ma'am? Alexander Fleming, Alexander Fleming, right, बिल्कुल राइट मैम। और कई बार ये क्वेश्चन मैं करा चुकी हूँ, और याद रखना बच्चा, कल मैंने आपको क्या कराया था, कल मैंने आपको CDS one, CDS 1 2021 का सेट ए कराया था, सो that आप लोग अवेयर रहें कि बायो किस लेवल की आएगी, उसमें हल्का क्या रहेगा, गरम क्या रहेगा, ठीक है। और इसी के साथ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या जाएगा? फंगस जाएगा। जी हाँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा फंगस। जो पेनिसिलिन है ये आपकी फर्स्ट एंटीबायोटिक है, इसकी डिस्कवरी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने करी थी, और इसको हम कहाँ से एक्सट्रैक्ट करते हैं? फंगस से करते हैं। कहाँ से करते हैं? फंगस से करेंगे। जी हाँ, तो राइट आंसर क्या जाएगा? Option number C. यस बच्चा, हर संडे आपको मैं पीवाईक्यू कराया करूंगी, हर संडे मैं आपको पीवाईक्यू कराया करूंगी, सो that आपको समझ में आए कि साइंस की वैल्यू कितनी है। 33 टू 35 मार्क्स की साइंस आपके जीएस में आती है। जी हाँ, 33 टू 35 मार्क्स की साइंस आप लोगों की किसमें आती है? जीएस में पाई जाती है, ठीक है। चलो अब हम चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। जी हाँ, अब हम कहाँ चलेंगे? तो my dear अब हम चलेंगे नेक्स्ट आर्टिकल पे, और ये नेक्स्ट आर्टिकल क्या कहता है? ये नेक्स्ट आर्टिकल कहता है what is the effect of antigen on a ill person. अगर कोई बीमार इंसान है, ठीक है, तो बच्चों जो उसके एंटीजन है वो उस पर क्या इफेक्ट करेंगे? जी हाँ, एंटीजन एक बीमार इंसान पे क्या करेंगे? कल भी ये क्वेश्चन आया था, याद है जिन्होंने कल वाली क्लास ली थी, कल भी ये क्वेश्चन आया था, लेकिन थोड़ा घूम के था, लेकिन क्वेश्चन का मतलब भी यही था और आंसर भी सेम था। अब बताओ वो क्या करेंगे? और ऑप्शंस में एक दो चीज एक्स्ट्रा आ गई है कि मैम वो डब्ल्यूबीसी की प्रोडक्शंस को इंक्रीज करेंगे, वो एंटीबायोटिक्स, और इन्हीं को क्या बोलेंगे मैम? इन्हीं को बोलेंगे एंटीबॉडीज। तो मैम वो एंटीबॉडीज को बनाएंगे आपके शरीर के अंदर, वो आपकी बॉडी में एंटी सीरम बैक्टीरिया का काम करेंगे, या फिर मैम वो बैक्टीरिया की ग्रोथ को प्रिवेंट करेंगे। तो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है और इस बेहतरीन क्वेश्चन का बेहतरीन सा राइट आंसर दो। जी हाँ my dear, याद रखना इंपॉर्टेंट है साइंस की वेटेज किसके अंदर, तो बच्चा मेरे साइंस की वेटेज जो इंपॉर्टेंट पाई जाती है वो होती है आपकी CDS में और आपकी एनडीए में, राइट। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कल भी बहुत प्यार से बताया था, जी हाँ बहुत अच्छे से समझाया था कि हमारे शरीर में इम्यूनिटी कौन बनाता है। जी हाँ, हमारे शरीर में इम्यूनिटी कौन बनाता है मैम? इम्यूनिटी बनाते हैं एंटीबॉडीज। कौन बनाते हैं? एंटीबॉडीज। और इस एंटीबॉडीज को, जी हाँ, इस एंटीबॉडीज को हमारे शरीर में प्रोड्यूस करवाना यानी कि एक्टिव कौन करवाएगा? तो वो करवाएगा एंटीजन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा my dear? Ma'am right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या कोई डाउट? क्या कोई डाउट? अभी भी देखो लोग क्या कह रहे हैं, it prevent the growth of bacteria.
नालायको, बैक्टीरिया की ग्रोथ को प्रिवेंट नहीं करेगा, वो एंटीबॉडीज बनाएगा और एंटीबॉडीज अपने आप अपना काम करेंगे कि वायरस को रोकना है, फंगी को रोकना है या किसको रोकना है। तो भगवान, मतलब आप लोग क्या करते हैं, आप लोगों को सही आंसर भी गलत लगते हैं। हो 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 बहुत गलत। कल तो ये क्वेश्चन आया था, इसमें दो ऑप्शन बदले हुए थे और मैंने आपको समझाया भी था, तभी कह रही हूँ कि कोड लगाओ वाई फोर थ्री वन और एक मार्च से स्टार्ट होने वाले सीडीएस बैच में ज्वाइन कर लो। एक मार्च से नया सीडीएस बैच आ रहा है, इसमें आप लोग ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको अफसोस ना रहे कि मेरे 33 35 मार्क्स कहाँ गुम हो गए। अगला, कौन सा सेल ब्लड सर्कुलेशन में हेल्प करता है? ये सारे के सारे सेल के साइंटिफिक नेम दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा सेल ब्लड सर्कुलेशन में हेल्प करता है। तो हिंट ले लो, ब्लड सर्कुलेशन में हेल्प कौन करता है मैम? आरबीसी हेल्प करता है। क्यों, क्या करता है मैम? ये ऑक्सीजन को इन करवाता है और CO2 को क्या कराता है, आउट कराता है। तो इनमें से आरबीसी कौन से हैं? अब आप बताओ, मैंने आपको हिंट दे दी। जी हाँ, अब बताओ, मैंने आपको हिंट दे दी। बिल्कुल बिल्कुल गाइस, सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहिए। जी हाँ, सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहिए, क्योंकि आपका साथ आपका विकास, हमारा नहीं। यह आप लोगों के लिए सेशन ला रहे हैं, वरना मुझे क्या नीड है कि बच्चा मैं आपको पढ़ाऊं, वो भी इस टाइम पे जब मुझे पता है कि दोपहर में भूख लगती है। लेकिन आप लोगों के लिए जस्ट फॉर योर बेटरमेंट मैं ये काम कर रही हूँ, राइट। चलो जी, तो अभी के लिए बताइए जी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा। जी हाँ, अभी के लिए बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जाएगा, एरिथ्रोसाइट्स जाएगा, ब्लड प्लेटलेट्स जाएगा, मोनोसाइट्स जाएगा या लिम्फोसाइट्स जाएगा। तो सबको पता है मैम जो एरिथ्रोसाइट्स होते हैं यही तो होता है आरबीसी का नाम, लेकिन क्वेश्चन ने क्या किया, ई की जगह ए दे दिया, वरना हम इसको एरिथ्रोसाइट्स लिखते हैं। क्या लिखते हैं? एरिथ्रोसाइट्स। तो बच्चा अगर स्पेलिंग में वो मिस्टेक भी मारे, लेकिन अगर आंसर यही है तो आप आंसर यही निशान लगाएंगे, राइट। चलिए अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या पाया जाएगा। तो बच्चा मेरे जो आपका अगला क्वेश्चन है, देखो आप सबको पता है कि मैम ब्लड सर्कुलेशन में कौन हेल्प करता है, आरबीसीज। प्लेटलेट्स क्या करते हैं मैम, ब्लड की क्लोटिंग कराते हैं। प्लेटलेट्स क्या कराते हैं मैम, ब्लड की क्लोटिंग कराते हैं। और इम्यूनिटी से कौन बचाता है या इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कौन करता है, या prevent from disease, prevent from disease. तो बच्चा डिजीज से आपको कौन बचाता है, डिजीज से आपको बचाते हैं डब्ल्यूबीसी। मोनोसाइट्स और lymphocytes are the white blood cells, right. चलिए अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या पाया जाएगा। तो अगला क्वेश्चन जरा पढ़िए, बताइए राइट आंसर क्या पाया जाएगा। कीर्ति मैम कहाँ है? अरे बच्चा मेरी मेरी क्लास बारह बजे हुआ करेगी, मेरी क्लास बारह बजे हुआ करेगी, ठीक है। चलो जी अब बताओ राइट आंसर क्या जाएगा।
बताओ जल्दी से। क्वेश्चन कहता है कि पौधे के अंदर या प्लांट्स के अंदर वाटर का और कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन कौन सा एलिमेंट करवाता है, कौन सा एलिमेंट कराता है? तो कौन सा, अगर हम बात करेंगे क्लोरोफिल, अगर हम लोग बात करेंगे क्लोरोफिल की, तो क्लोरोफिल का काम कौन करवाता है? मैग्नीशियम कराता है, राइट। लेकिन एक प्लांट के अंदर कैल्शियम और वाटर का एब्जॉर्प्शन कौन कराता है? तो एक प्लांट के अंदर कैल्शियम और वाटर का एब्जॉर्प्शन हमेशा बोरोन कराएगा। कौन कराएगा मैम? बोरोन कराएगा। तो राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कई लोग क्या बोल रहे हैं, कई लोग कह रहे हैं मैम मैंगनीज, नहीं बच्चा बोरोन जाएगा। क्या जाएगा? बोरोन जाएगा। इनोसेंट बॉय कह रहे हैं कीर्ति मैम कहाँ है? बच्चा ऐसा है कि मेरा टाइम मुझे दिया गया है, ठीक है, डन डन जी। चलिए अब हम चलते हैं कि मैम नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पाया जाएगा, अगला आर्टिकल क्या होगा। तो अगला आर्टिकल आप लोगों से क्या कहता है, कहता है कि किस टाइप की वुड आपकी एक्सपोज हो जाएगी जब आप उसको ओपन एयर में रखेंगे। तो किस टाइप की वुड ओपन एयर में रखने में एक्सपोज, एक्सपोज मतलब क्या हो जाएगा कि मैम कहीं ना कहीं वो डैमेज हो जाएगी, कहीं ना कहीं वो हमारे यूज के लिए नहीं रहेगी। तो ऑप्शन है soft wood, fibrous wood, wet wood या हार्डवुड। अब आप बताएंगे कि राइट आंसर क्या पाया जाएगा। चलिए शुभम, ब्रैडी, सागर, उपासना, ड्रीम जी बोलिए मेरे प्यारो। और गाइस सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहिए क्योंकि आप लोगों के लिए ही तो सेशन लेके आ रहे हैं। अब देखो यहाँ पे लाइक भी 17 और बच्चे भी 17, तो कम से कम 50 प्लस बच्चों को जोड़ो क्योंकि आपको पता है 33 टू 35 मार्क्स की, जी हाँ 33 से 35 मार्क्स अकेले मेरे हाथ में है, तो कहाँ जाओगे? इन मार्क्स को एक्यूरेट लेने के लिए आपको साइंस की क्लास में आना ही पड़ेगा। सबको पता है कि मैम जो भीगी भीगी लकड़ी होती है, जो लकड़ी भीग जाती है, अगर उसको हवा में रखेंगे तो वो खराब हो जाएगी, फिर उसको जलाने के अलावा कोई यूज नहीं रहेगा, पहले उसका पानी को ड्राई करवाना पड़ेगा, उसका फर्नीचर भी नहीं बन पाएगा। तो राइट आंसर जाएगा वेट वुड। राइट आंसर क्या जाएगा? वेट वुड। और यहाँ से रेड्डी का, शुभम का, उपासना का, ड्रीम का right answer. Wow, fantastic fantastic fantastic. तो मुझे लगता है कि आर्टिकल समझ में आया होगा, राइट। चलिए अब हम देखते हैं कि मैम अगला आर्टिकल क्या पाया जाएगा। कहता है कि एंटीबायोटिक का सबसे बड़ा स्पेक्ट्रम कौन सा है? स्पेक्ट्रम पता है ना कि मैम ग्रुप की बात करी गई है। जी हाँ, एंटीबायोटिक के सबसे बड़े ग्रुप की बात करी गई तो सबसे बड़ा ग्रुप कौन सा है मैम? पैरासिटामोल है, पेनिसिलिन है मैम, एम्फिसिलिन या फिर मैम क्लोरमफेनिकोल है। अब बताओ राइट आंसर क्या जाएगा। एंटीबायोटिक्स क्या करते हैं? It will Prevent the growth of bacteria. ये क्या करते हैं? Prevent the growth of bacteria, prevent the growth of bacteria. My dear, आपको बैक्टीरियल डिजीज होने से बचाते हैं। और मोस्टली जो एंटीबायोटिक्स होती है वो कौन से कलर की होती है, क्या आपको पता है? कभी अगर आपका पेट खराब हुआ हो या कभी आपको फूड पॉइजनिंग हुई हो तो उसमें से आप एंटीबायोटिक को कैसे सर्च करेंगे? मैं आज बताती हूँ एंटीबायोटिक्स कैसी होती हैं। तो अगर आपको चार गोली दी गई है तो एक ऐसे सिलेंड्रिकल शेप की कैप्सूल होती है, और ये कैप्सूल कौन से कलर की होती है, तो मैं कलर फिल कर देती हूँ। कौन से कलर की होती है मैम? ये होती है इस कलर की। तो माय डियर, येलो कलर की जो कैप्सूल पाई जाती है, जी हाँ, येलो कलर की जो कैप्सूल पाई जाती है, इसी कैप्सूल को क्या बोलते हैं? एंटीबायोटिक्स। तो आप याद रखना कि मैम जो एंटीबायोटिक्स होती है वो हमेशा येलो कलर की ही बनती है, चाहे वो लाइट येलो हो चाहे वो डार्क येलो। अब मैम इसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या है, इसके लिए आपको डीप बायो पढ़नी पड़ेगी, और डीप बायो पढ़ाने के लिए आपको ह्यूमन डिसीज मेरे पेड कोर्स में लेना पड़ेगा। अब बताओ जी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या जाएगा? तो माय डियर इसका जाएगा मैम एम्फीसिलिन। क्या जाएगा? एम्फीसिलिन। जी हाँ, जो एम्फीसिलिन है वो आपके एंटीबायोटिक्स का सबसे लार्जेस्ट स्पेक्ट्रम है। मुझे पता है कई लोग बोलेंगे पैरासीटामोल, नहीं बच्चा, एम्फीसिलिन के अंदर बहुत टाइप के ड्रग्स और बहुत टाइप की दवाइयां बनती हैं, तो राइट आंसर जाएगा एम्फीसिलिन। जी हाँ, राइट आंसर क्या जाएगा? एम्फीसिलिन जाएगा। ठीक है, चलिए ओके। इनोसेंट कह रहे कि मैम टाइम तो पता था लेकिन ऐसे पूछने कोई बात नहीं, नेब्यूला मैम के पास आना ही पड़ेगा। जी हाँ, ओ माय गॉड नेब्यूला। वैसे मुझे बादल बनने का बहुत शौक है, मैं कहीं भी उड़ती रहती हूँ, राइट। चलिए जी, तो माय डियर यहाँ तक कोई डाउट? चले आगे। आज मैं सुबह सुबह गई मंदिर और पूजा पाठ करी कि हे महाकाल, महाकाल पर जल चढ़ाया और पूजा करी कि हे महाकाल मेरे बच्चों को बुद्धि दो, वो रेगुलर क्लास में आए, उनका भला करो, उनका सीडीएस क्लियर करो। देखो टीका भी लगा रखा है, मतलब आप लोगों के लिए हम इतनी पूजा पाठ करते हैं और आप के सेशन को ना तो लाइक करते हैं ना ही शेयर करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, हमारी हड्डियां और हमारे दांत बेसिकली किसके बने होते हैं? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में मैं हाइड्रोलिथ, क्लोरोपेटाइट, भाई फ्लोरोपेटाइट या ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। मतलब इससे प्यारा क्वेश्चन आपके आज के बायोलॉजी के सेशन में हो ही नहीं सकता। प्यार से बताओ राइट आंसर क्या जाएगा और फटाफट से सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो, क्योंकि याद रखना बायो की वेटेज ज़्यादा थी। कल जो हमने क्वेश्चंस कर रहे थे उसमें केमिस्ट्री नहीं, उसमें फिजिक्स और बायो ज़्यादा आई थी, राइट। तो इसलिए कह रही हूँ कि बायो की वेटेज एग्जाम्स में ज़्यादा होती है। आज तो आप टिप टॉप लग रहे हो। ओहो नहीं नहीं बच्चा, सिर्फ महाकाल का आशीर्वाद लिया और मैंने कहा हे महाकाल मतलब हर काल से बचाए और सबका भला करे, ठीक है। तो देखो बच्चा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैम हमें पता है कि 99% हमारे दांतों में, हड्डियों में क्या होता है भाई, कैल्शियम होता है, लेकिन कैल्शियम आपका कार्बोनेट और फॉस्फेट के रूप में पाया जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट पाया जाएगा। और साथ में क्या होता है मैम, कैल्शियम कार्बोनेट होता है। क्या होगा मैम, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। तो राइट आंसर जाएगा option number A. Right answer क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जाएगा। चलिए फटाफट अब हम चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। देखो मैं कितने प्यार से पढ़ा रही हूँ, है ना, लेकिन आप हैं कि आते ही नहीं है। चलो जी, एंगोरा वूल कहाँ से मिलती है? जी हाँ, एंगोरा वूल जहाँ से मिलती है इनमें से वो एनिमल बेसिकली कहाँ पाया जाता है? हिमाचल में ज़्यादा पाया जाता है। जी हाँ, हिमाचल प्रदेश में वो एनिमल ज़्यादा पाया जाता है और बहुत छोटा सा होता है और वो कैरेट बहुत खाता है। वो क्या करता है, वो आपकी लाल लाल गाजर, ये लो मैंने गाजर भी बना दी, जी हाँ, तो वो आपकी लाल लाल गाजर को बहुत ज्यादा ईट करता है। अब बताओ राइट आंसर क्या जाएगा। चलो अजी हमने तो पूरी हिंट दे दी कि my dear ये जानवर हिमाचल प्रदेश में ज्यादा पाया जाता है, ये गाजर बहुत खाता है। अब बताओ राइट आंसर क्या पाया जाएगा। चलिए त्रिष्का बताएंगे राइट आंसर क्या पाया जाएगा, बताइए। मैंने हिंट दे दी। सबसे पहले एंगोरा वूल कहाँ से मिली थी? देखो यहाँ पे दो आंसर जाएंगे, रैबिट और आपकी गोट, लेकिन number one angora wool angora rabbit से मिली थी, उसके बाद में एंगोरा गोट से पाई गई थी। तो पहले एंगोरा रैबिट बना, फिर एंगोरा गोट को नाम दिया गया। तो right answer option number A जाएगा, यानी कि रैबिट जाएगा। क्या जाएगा? Right answer option number A, यानी कि रैबिट जाएगा। समझ में आया? एंगोरा गोट भी होती है, लेकिन पहले जो एंगोरा वूल ऑब्टेन करी गई थी वो रैबिट से करी गई थी। उसके बाद क्योंकि रैबिट को लोग मारने लगे और उसके बाल भी धीरे धीरे आते हैं, तब उन्होंने ऐसी कोई आपकी गोट ढूंढी और उस गोट का नबी नाम क्या रख दिया, एंगोरा, और वो भी उससे सिमिलर सिमिलर पाई जाती थी, यानी कि उसके जो फाइबर्स थे वो भी आपकी रैबिट की फर वाली स्किन से सिमिलर सिमिलर पाए जाते थे। ठीक है, चलिए तो अब हम देखते हैं कि अगले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है कि कौन सी disease affect women easily than that of man. My dear, कौन सी बीमारी होती है वो वुमेन्स को ज्यादा इफेक्ट करती है एज कंपेयर टू मैन। बहुत प्यारा क्वेश्चन है। Which of the following disease, which of the following disease will affect women easily than that of man. महिलाओं को कौन सी बीमारी ज्यादा पाई जाती है? देखो महिलाओं के क्या होता है, महिलाओं के जो जॉइंट्स होते हैं, महिलाओं के ये इस तरीके से जो जॉइंट्स होते हैं ना, इन जॉइंट्स के अंदर क्या होता है, एक्सेस, इन जॉइंट्स के अंदर एक्सेस यूरिक एसिड डिपॉजिट हो जाता है। एक्सेस यूरिक एसिड क्या हो जाता है मैम? डिपॉजिट हो जाता है। उसके बाद क्या होता है, उनको यहाँ पे जॉइंट पेन होने लगता है। क्या होता है बच्चा? उनको यहाँ पे जॉइंट पेन होता है। अब इस जॉइंट पेन को आप क्या बोलेंगे? हार्ट हार्ट अटैक बोलेंगे? नहीं। हेपेटाइटिस बोलेंगे? नहीं। तो उसको आप क्या बोलेंगे? जॉइंट आर्थराइटिस या मैम आर्थराइटिस बोलेंगे? ये आप बताओ। या तो ऑप्शन नंबर सी जाएगा या ऑप्शन नंबर डी जाएगा। बताइए राइट आंसर क्या जाएगा? माय डियर, माय डियर, देखो बच्चा यहाँ पे क्या पूछा है, यहाँ पे पूछा है कि effects women easily than man. अगर हम हार्ट अटैक के केस की बात करें तो अब जो नई रिसर्च आई है उसमें मैन को ज्यादा हार्ट अटैक आता है एज कंपेयर टू वुमेन, इसलिए अब वो क्वेश्चन का पैटर्न बदल गया है। अब यहाँ से जो राइट आंसर जाएगा, देखो बच्चा यहाँ से जो राइट आंसर जाएगा आर्थराइटिस को ही जॉइंट आर्थराइटिस बोलेंगे, तो राइट आंसर आर्थराइटिस जाएगा। जॉइंट लगाने की जरूरत नहीं। आर्थराइटिस को ही क्या बोलते हैं? गठिया बाय। क्या बोलते हैं मैम? इसी को बोलते हैं गठिया बाय। क्या बोलते हैं? गठिया बाय। ठीक है, तो माय डियर अगर यहाँ पे आता डब्ल्यू एच ओ, अगर यहाँ पे आता डब्ल्यू एच ओ तब आप क्या लगाते? हार्ट अटैक लगाते। लेकिन यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ नहीं आया तो निशान क्या जाएगा? आर्थराइटिस जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? अगर डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट को देखते तो यहाँ पे हार्ट अटैक जाता, लेकिन यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट को कंसिडर नहीं किया, और जब डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट को कंसिडर नहीं करेंगे तो माय डियर इंडियन सोसाइटी के अकॉर्डिंग फीमेल्स को ज्यादा आर्थराइटिस की बीमारी पाई जाती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चा। अगला क्वेश्चन क्या है? मैंने दोनों ऑप्शंस को एक्सप्लेन किया, इलेबोरेट किया। पिट्यूटरी ग्लैंड, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं मास्टर ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड को हम क्या बोलते हैं? पिट्यूटरी ग्लैंड को हम लोग बोलते हैं मास्टर ग्लैंड। जी हाँ, पिट्यूटरी ग्लैंड को हम लोग क्या बोलते हैं मेरे प्यारो? तो मैम पिट्यूटरी ग्लैंड को हम लोग बोलते हैं मास्टर ग्लैंड। अब आप मुझे क्या बताएंगे कि पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पे लोकेटेड है? जी हाँ, अब आप मुझे क्या बताएंगे? अब आप मुझे बताएंगे पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पे लोकेटेड है? ये ब्रेन में है, किडनी में है, लीवर में है, इंटेस्टाइन में है? बहुत प्यारा क्वेश्चन है। चलो बताइए पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पे लोकेटेड है? ये तो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसका भी राइट आंसर नहीं दोगे तो कैसे काम चलेगा? आपके बॉडी के मोस्टली ऑर्गन्स को कंट्रोल कोऑर्डिनेट करवाती है पिट्यूटरी ग्लैंड, और सबको पता है कि मैम ये कहाँ पाई जाएगी? मैम ये ब्रेन के अंदर पाई जाएगी। ये कहाँ पाई जाएगी? ब्रेन में। मेनोपॉज के बाद कैल्शियम की प्रॉब्लम होती है? हाँ बच्चा बिल्कुल, मेनोपॉज के बाद में क्या होता है? देखो मेनोपॉज और कैल्शियम का रिलेशन अलग है। मेनोपॉज होने के बाद में क्या हो जाता है माय डियर, आप सबको पता है, आप सबको पता है कि मैम जो एक एज के बाद में कैल्शियम की बोन डेंसिटी वीक हो जाती है, राइट। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं मैम, अगला क्वेश्चन क्या कहता है? तो अगला क्वेश्चन आप लोगों से क्या कहता है कि नॉर्मल पर्सन का फास्टिंग के टाइम पे ब्लड शुगर लेवल कितना पाया जाता है? बहुत प्यारा क्वेश्चन है। नॉर्मल इंसान का फास्टिंग के टाइम पे ब्लड शुगर लेवल कितना पाया जाता है? कई बार ये क्वेश्चन मैंने आपको एफकेट में कराए थे। जी हाँ, कई बार ऐसे क्वेश्चंस मैंने आपको एफकेट में कराए थे और मैंने कहा था बच्चा कि एफकेट की बायो में अगर दो क्वेश्चन आएंगे तो उसके छह क्वेश्चन आपको CDS में देखने को मिलेंगे, क्योंकि साइंस हमेशा सेम है। बीपी को बीपी बोलेंगे, डायबिटीज को डायबिटीज बोलेंगे। अब बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा? फास्टिंग के टाइम शुगर कितना होता है? तो मैम फास्टिंग के टाइम शुगर आपका कितना होता है? 70 टू 100 मिलीग्राम पर डेसीलीटर। अब कई बच्चों ने बोल दिया मैम ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल गलत कर दिया, क्योंकि राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ मेरे प्यारो, राइट आंसर क्या जाएगा मैम? राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैंने आपको बता दिया है। जी हाँ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैंने आपको बता दिया है। अब बताइए कोई डाउट? नो मैम। चलो जी, इसके बाद ये जो कंडीशन होती है मैम, ये खाने के बाद की होती है। ये क्या होती है मैम? आफ्टर ईटिंग। ये होती है आफ्टर ईटिंग। 120 से 150 आपकी खाने के बाद पाई जाएगी। फास्टिंग के टाइम पे क्या होता है मैम? 7 टू, अच्छा एक एक बात बताओ, after eating, after eating, after eating जो आपका सलाइवा होता है, खाना खाने के बाद जो सलाइवा होता है उसका नेचर कैसा पाया जाता है? खाना खाने के बाद सलाइवा का नेचर कैसा हो जाता है? वो एसिड एसिडिक हो जाता है या वो बेसिक हो जाता है? बहुत प्यारा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी CDS के अंदर आया था कि खाना खाने के बाद ह्यूमंस के सलाइवा का पीएच कितना हो जाता है, वो एसिडिक या बेसिक? तो हम क्या लिखेंगे? मोर देन सेवन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मोर देन सेवन। तो मैम वो बेसिक हो जाएगा। और खाना खाने से पहले क्या होता है? एसिडिक होता है। तो my dear आपका जो पीएच वैल्यू होता है सलाइवा का वो होता है near around 6.5 to 6.8, that is slightly acidic. खाना खाते ही वो 7.2 और 3 के अराउंड पहुंच जाता है। तो इस बात को आप लोग याद रखना, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं मैम अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन क्या आता है कि एक पेड़ के एक पेड़ के स्टेम में जो क्रॉस सेक्शंस पाए गए हैं उसमें 50 रिंग्स हैं। तो आपको बतानी है कि ट्री की एज क्या है। बहुत प्यारा क्वेश्चन है। जी हाँ बच्चा, एक स्टेम में, एक पेड़ के स्टेम में कितनी गोल गोल रिंग्स हैं? तो मैम ये गोल गोल रिंग्स कितनी पाई गई हैं? 50 पाई गई हैं। तो अब आप मुझे बताएंगे कि my dear उस पेड़ की एज क्या है। और याद रखना ये क्वेश्चन बॉटनी का बहुत फेमस क्वेश्चन है। जी हाँ, बॉटनी का बहुत फेमस क्वेश्चन है, बॉटनी का बहुत ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है। जी हाँ, बॉटनी का बहुत ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है। तो आप बताइए जी कैसे पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे और कैसे समझेंगे। चलिए बताइए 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 जल्दी से राइट आंसर क्या जाएगा। जी हाँ, तो बच्चा इन्हीं को हम बोलेंगे मैम एनुअल रिंग्स। जी हाँ, इन्हीं को हम क्या बोलेंगे मैम, इन्हीं को हम बोलेंगे एनुअल रिंग्स। और जितनी एनुअल रिंग्स होती है उतनी ही क्या होती है एक पेड़ की एज। तो एक पेड़ की एज हम उसकी एनुअल रिंग्स से क्या करेंगे मैम, आइडेंटिफाई करेंगे। तो जितनी रिंग्स पाई गई है उतना ही क्या हो जाएगा, पेड़ हो जाएगा। तो my dear वो भी क्या हो जाएगा मैम, फिफ्टी ईयर्स का हो जाएगा। कितने का हो जाएगा मैम, फिफ्टी ईयर्स का हो जाएगा, राइट। जी हाँ, कार्बन डेटिंग से बच्चा फॉसिल की, वो तो फॉसिल्स के लिए होता है ना। कार्बन डेटिंग की अगर आप बात करते हैं, अगर आप बात करते हैं कार्बन डेटिंग की, तो कार्बन डेटिंग बेसिकली हम लोग फॉसिल्स के लिए यूज करते हैं। आपको पता है ना कि मैम फॉसिल्स के लिए हम लोग कार्बन डेटिंग का यूज करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, onion is the modified form of. Onion किसकी मॉडिफाइड फॉर्म है? वो एक लीफ की है, वो एक स्टेम की है, वो रूट की है, नन ऑफ दिस। बहुत simple, the very very simple question, the very very simplest question. इतना सिंपलर क्वेश्चन बहुत ही कम देखने को मिलेगा, लेकिन एग्जाम में आ जाता है कि जैसे कि कल आपका एक सेल डिवीजन वाला क्वेश्चन आ गया था, है ना। अब बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा। चलो बोलो बोलो जल्दी से जल्दी जल्दी बोलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा। मैंने आपको बताया और मैंने आपको समझा दिया। जी हाँ, मैंने आपको बताया, मैंने समझाया था कि my dear अगर आप ऑनियन की बात करेंगे और अगर आप पोटैटो की बात करेंगे और अगर आप जिंजर की बात करेंगे तो ये तीनों के तीनों क्या होते हैं मैम, स्टेम पार्ट होते हैं। कौन से होते हैं? बस ये थोड़ा लोअर साइड में पाए जाते हैं, ये लोअर स्टेम पार्ट होते हैं, ये आपके जड़ वाले पार्ट नहीं होते। प्लीज इस बात को समझ लेना। और अगर कभी पूछे टोमेटो क्या है, तो टोमेटो क्या है मैम, ये फ्रूट वाला पार्ट है। कौन सा पार्ट होता है? ये एक प्लांट का फ्रूट वाला पार्ट होता है आपका टोमेटो, राइट। अच्छा एक बात बताइए, कहते हैं कि सलाद में प्याज खानी चाहिए, है ना? ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों है कि सैलेड में प्याज खानी चाहिए, सैलेड में ऑनियन खाना चाहिए, ऐसा क्यों है? क्या किसी को पता है ऐसा क्यों होता है? कहते हैं कि सैलेड में प्याज जरूर खाया करो, क्या आपको पता है ऐसा क्यों है कि सैलेड में प्याज जरूर खाना चाहिए? बताओ जल्दी से। क्या किसी को पता है सैलेड में? देखो आ, हर फ्रूट्स का अपना अपना नेचर। तो अगर हम बात करें अनियन, तो इसका नेचर कैसा होता है my dear? इसका नेचर होता है कूलिंग नेचर। कैसा होता है? कूलिंग नेचर होता है। और ये क्या करती है, ये जो भी आपका खाना होता है उसमें जो एनर्जी निकलती है, जो हीट निकलती है, उसको डाउन करती है और आपके पेट में एसिडिटी होने से रोकती है। इसलिए प्याज को सैलेड के रूप में खाया जाता है। जी हाँ।
डाइजेशन अच्छा ना होता है माय डियर, डाइजेशन तो अच्छा होगा, क्यों? क्योंकि मैम ऑक्सीडेशन को फास्ट कराएगी, एसिडिटी होने से रोक लेगी, इसलिए सैलेड में प्याज, क्योंकि प्याज की तासीर ठंडी होती है तो ये गर्मी को रिड्यूस करती है, ठीक है। चलो जी हाँ, और आपको पता है कि मैम इसके अंदर क्या होता है, मैम एच टू ओ भी पाया जाएगा, तो माय डियर आपको फाइबर्स भी मिल जाते हैं। अगला क्या है, जो आपके मेज के अंदर पोलिनेशन होता है वो किसकी वजह से होता है? वो सेल्फ पॉलिनेशन होता है, वो इंसेक्ट्स कराते हैं, वो एयर कराती है या वो रेन कराते हैं। चलिए जी, the transfer of pollen grains, इसी को हम क्या बोलते हैं मैम, पॉलिनेशन बोलते हैं। तो जो पॉलिनेशन मेज के अंदर होता है वो किस टाइप से होता है, वो किस कौन से मोड से होएगा? वो खुद ब खुद हो जाएगा, उसे इंसेक्ट्स कराएंगे, वो हवा करवाएगी या वो आपका रेन करवाएगी। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बताइए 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 मेरे प्यारों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा? जी हाँ, क्वेश्चन तो बहुत प्यारा है, बताइए जी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा? तो माय डियर एयर से, और अगर ऑप्शन में एयर ना मिले तो आपको विंड लगाना है। क्या लगाना है? विंड। तो माय डियर जब तेज हवाएं बहती हैं तो उससे जो पॉलिनेशन मेज में होता है वही होता है राइट आंसर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं मैम। अगला क्वेश्चन क्या है? रेडियो, ये भी मैंने पढ़ा रखा है, radiologist do not take the x-ray of intestine. हमारे इंटेस्टाइन में एक्सरे नहीं होता, हमारे इंटेस्टाइन में एंडोस्कोपी होती है। क्या होती है मैम? एंडोस्कोपी। तो क्या रीजन है कि हमारे इंटेस्टाइन में एक्सरे नहीं होता? क्योंकि एक्सरेज हमारे इंटेस्टाइन को इफेक्ट करती हैं, एक्सरेज हमारे इंटेस्टाइन में क्रॉस नहीं करती, वो उनकी क्लियर पिक नहीं लेती या वो उसको खराब कर देती है। अब बताइए जी इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा? क्यों हम एंडोस्कोपी करवाते हैं और क्यों हम एक्सरे नहीं लेते? तो बच्चा किसी ने बोला है कि मैम ये कैंसर कोज करेगा, नहीं नलायको, हमारा इंटेस्टाइन जो है वो सॉफ्ट मस्कुलर पार्ट है, हमारा इंटेस्टाइन जो है वो सॉफ्ट मस्कुलर पार्ट है और वो इतना सॉफ्ट मस्कुलर पार्ट है कि x-ray is not able to capture the clear picture, that's why we will do the endoscopy, that's why we will do the endoscopy. Wow ma'am cancer होगा रेडिएशन से, बहुत बढ़िया। अगर आपकी यही सोचा तो फिर एक बात बताओ कि जब आपकी हड्डियां टूटती है तो आप अपने हाथ का एक्सरे क्यों कराते हो, वहां कैंसर नहीं होगा आपको? अरे नालायक हो, जब आपकी हाथ की हड्डियां टूटेंगी या कोई भी हड्डी टूटेगी, बोन फ्रैक्चर में क्या यूज करते हैं? बोन फ्रैक्चर में हम लोग यूज करते हैं एक्सरे। तो उस टाइम जब आप एक्सरे कराओगे तब क्या होगा? तब आपको कैंसर नहीं होगा। नालायक हो, राइट आंसर क्या है कि एक्सरे जो होता है हमारी सॉफ्ट मसल्स की पिक्चर्स क्लिक नहीं कर पाता, तभी एंडोस्कोपी लेते हैं। बताओ, मतलब मैम सीधा मैम बोन से नहीं है, ओहो हो। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
एक्सोबायोलॉजिकल भी आया था, कल भी ये क्वेश्चन आया था, लेकिन कल उसके ऑप्शंस में कुछ आगे पीछे था, आज कुछ आगे पीछे, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी आपको करवा रही हूँ और ये क्वेश्चन आपके कल भी आए थे, यानी कि मैम के कराए हुए क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं, क्योंकि मैम को एक लंबा चौड़ा एक्सपीरियंस है दस साल का। लेकिन अब आपको कदर नहीं है ना, आप तो कदर ही नहीं करते, सेशन को लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते और हमारे defence adda को सब्सक्राइब भी नहीं करते, तो ऐसे कैसे काम चलेगा। और याद रखना my dear, आपको ऐप के अंदर सारे पीडीएफ के लिंक मिलेंगे, तो आपको ऐप को डाउनलोड करना है और ऐप में सारे पीडीएफ के लिंक आपको मिल जाएंगे। अब बच्चा एक्सोबायोलॉजी मैंने कल भी एक्सप्लेन करा था, ऑप्शन राइट क्या जाएगा, ऑप्शन जाएगा मैम ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, राइट आंसर क्या जाएगा बच्चा मेरे, राइट आंसर जाएगा option number D, life on the other planets and space. ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं कि मेरे बच्चा अगला क्वेश्चन क्या होगा। तो बच्चा अगला क्वेश्चन क्या होगा, अगला क्वेश्चन जाएगा animals do not have enzyme system which enable them to make the use of energy from। देखो जिनके पास एंजाइम सिस्टम नहीं होता, जी हाँ, animals do not have enzyme system which enable them to make the use of energy from, तो वो किससे एनर्जी लेने में इनेबल होते हैं। जी हाँ बच्चा, अगर जिन एनिमल्स के पास में एंजाइम सिस्टम नहीं है उन्हें किस टाइप की एनर्जी नहीं मिल पाती, उन्हें फैट वाली एनर्जी नहीं मिलेगी, उन्हें वाटर, भाई वाटर तो एनर्जी देता ही नहीं, प्रोटीन भी एनर्जी नहीं देगा, या तो कार्बोहाइड्रेट जाएगा या फैट जाएगा। अब बताओ राइट आंसर क्या पाया जाएगा। अब बताओ बच्चा राइट आंसर क्या पाया जाएगा कि जिन एनिमल्स के अंदर एंजाइम्स नहीं होती उनको कौन सी एनर्जी की कमी पाई जाती है। तो मैम उनके अंदर फैट की कमी होती है, लेकिन उनकी बॉडी फैट खुद से बनाएगी, इसलिए भैंस के दूध में फैट जो होता है वो आपको मिलता है, भैंस उसके फैट को यूज नहीं करती। भैंस के दूध में, गाय के दूध में इतना फैट होता है तो मैम वो वो खुद क्यों नहीं यूज करती, क्योंकि उनकी बॉडी में ऐसी एंजाइम्स नहीं है कि इस फैट को वो डाइजेस्ट करे, इसलिए वो सारा का सारा फैट हमारे पास मलाई और मक्खन के रूप में आता है, फिर बनती है उसकी कलाकंद। ओहो हो, मजा आ गया कलाकंद के नाम पे। ठीक है, चलो याद रखना बच्चा, क्यों भैंस का दूध फैटी होता है और वो हम पीते हैं, क्योंकि उनकी बॉडी में ऐसी एंजाइम्स नहीं कि उसका डाइजेशन हो सके। अगला क्वेश्चन क्या है कि क्लोन क्या होते हैं, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, क्लोन क्या होते हैं बताइए इस क्वेश्चन का। देखो मैं आपको एक एक क्वेश्चन का आंसर एक्सप्लेन करके चल रही हूँ, यानी कि जो भी आंसर आपको दिया हुआ है उसको बता रही हूँ कि क्यों, क्या, कैसे। यही एक तरीका है आपको बेस्ट से बेस्ट समझाने का, क्योंकि my dear अगर आपको पढ़ना है कि मैम अब ये, अब वो, अब ये, अब वो कैसे हुआ, तो उसके लिए तो आपको पेड कोर्स लेना ही पड़ेगा। अब बताओ जी।
बफेलो का मिल्क पीने से दिमाग मोटा होता है बोलते हैं मैम, काऊ का पीना चाहिए। देखिए मैं बता देती हूँ, आपकी बॉडी के दो फेज होते हैं, आपकी बॉडी के दो फेज, एक होता है आपकी बॉडी का ग्रोथ एज, आपकी बॉडी का ग्रोथ एज, ग्रोथ एज में क्या चाहिए? प्रोटीन चाहिए। ग्रोथ एज में क्या चाहिए? प्रोटीन। और गाय के यानी कि काऊ के मिल्क में क्या मिलेगा मैम? प्रोटीन मिलेगा। फिर एक होता है आपकी बॉडी में एनर्जी स्टेट, जी हाँ, जिसको बोलेंगे मैम एनर्जी एज। इसमें क्या चाहिए? इसमें आपको फैट चाहिए ताकि आप मैक्सिमम 10 घंटे 12 घंटे क्या कर सके, काम कर सके। तो ऐसे में आपको मैक्सिमम एनर्जी कहाँ से मिलेगी? ये आपको मिलेगी बफेलो के मिल्क से। तो याद रखना बच्चों के ग्रोथ ईयर में काउ मिल्क अच्छा होता है, और उसके बाद में 21 साल से चालीस साल, 40 साल तक पियो भैंस का दूध, 40 के बाद दोबारा किस पे आ जाओ? काउ मिल्क पे आ जाओ। अब समझ में आया? फर्स्ट क्लोन शिप का नाम डोली है, ठीक है बिल्कुल। और क्लोन क्या होता है ma'am? Cells having similar genetic constitution. और फर्स्ट क्लोन, जी हाँ बिल्कुल, फर्स्ट क्लोन का नाम क्या है मैम? फर्स्ट क्लोन शिप का नाम क्या है? तो याद रखना बच्चा मेरे, फर्स्ट क्लोन शिप का नाम क्या है? वो है डोली। जी हाँ, और मैंने आपको डोली जी की फोटो दिखाई थी, याद है? मैंने आपको डोली जी की फोटो दिखाई थी, ठीक है। मतलब मैम बायो तो पढ़नी है, लेकिन हमने सुना है, अब सुनी सुनाई बात पे हम इंडियंस, अरे इंडियंस की, इंडियन आंटियों की, अरे मैंने सुना ऐसे हो गया, अच्छा ऐसा हो गया, वो, वो गई यहाँ पे, अरे उसने बताया ऐसा हुआ, और उसमें 10 बात और लगाएगी, फिर वो जाएगी तीसरी के पास, तीसरी उस 10 बात में 40 बात और लगाएगी, और ऐसे करते करते एक पहाड़ का पूरा माउंट एवरेस्ट तैयार हो जाता है। तो बच्चा आपने सुना है, आपने जो सुना है उसको, उसके पीछे का रीजन क्या है, रीजन तो जान लो, है घोचुओ। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। यही तो बात है कि हम इंडियन समझते नहीं है, समझते नहीं है बात को, बस यकीन कर लेते हैं उड़ती उड़ती बात को, राइट। चलो अगला क्वेश्चन क्या है? Pollen grains of a flower pollinated by insects are, my dear बहुत प्यारा क्वेश्चन है। पोलन ग्रेन्स जो होते हैं फ्लावर के, जब वो इंसेक्ट से पोलिनेटेड होते हैं तो वो किस टाइप के पाए जाएंगे? वो स्मूथ और ड्राई होंगे, वो रफ और स्टिकी होंगे बच्चा, रफ और ड्राई या लार्ज और शोई होंगे। बहुत प्यारा क्वेश्चन, बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा। जी हाँ, ज्यादा वर्क करने के लिए बफेलो, क्योंकि बच्चा आपको बताया ना कि आपकी आपको मैक्सिमम एनर्जी कौन देता है, मैक्सिमम एनर्जी आपको फैट से मिलती है। हाँ बिल्कुल, रीजन समझने के लिए आपको लाइव हमारे सामने आना पड़ेगा, हमसे मिलना पड़ेगा, राइट राइट। इस क्वेश्चन का राइट आंसर देखो मैं समझा देती हूँ मैम, वो आपके रफ और स्टिकी होते हैं। कैसे होते हैं मैम? वो आपके रफ और स्टिकी पाए जाएंगे। और बहुत बच्चों ने राइट आंसर दिया, संदीप, तनु, उपासना, प्रियोबत्रा, ड्रीम, बहुत वंडरफुल जी, वंडरफुल। चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। My dear asbestos.
कौन सी डिजीज कॉज करता है? माय डियर ये आपकी लंग्स डिजीज होती है, इसको बोलते हैं लंग्स डिसऑर्डर। और इस लंग्स डिसऑर्डर में क्या होता है मैम? शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग हो जाता है। क्या हो जाता है माई बच्चा लोग? मैम हो जाता है शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग। क्या हो जाएगा मैम? शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग, क्योंकि जो एल्वोलोइज होती हैं, जो एल्वोलोइज होती है वो क्या हो जाती है मैम? डैमेज। तो बच्चा एस्बेस्टोस से कौन सी बीमारी होती है? डाइजेंट्री होएगी, डायरिया हो गया मैम, पैरालिसिस या मैम इम्फाइसीमा होएगा। तो मैम देखो मैम इम्फाइसीमा, पैरालिसिस, पैरालिसिस मतलब क्या होता है? जब आपकी मसल्स एक्टिविटी स्टॉप हो जाएंगी, जब आपकी मसल्स एक्टिविटी, जब आपकी मसल एक्टिविटी स्टॉप हो जाएंगी, इसको आप लोग क्या बोलेंगे मैम? पैरालिसिस बोलेंगे। ये आप दोनों को पहले से मैंने बत-, आप सबको बता ही रखा है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा मैम? इम-, मैम इम्फाइसीमा। इम्फाइसीमा आपकी एस्बेस्टोस से होती है। इम्फाइसीमा वो लंग्स डिसऑर्डर है जिसमें सांस लेने में बीमारी होती है और आपकी एल्वोलाइज क्या हो जाती है? डैमेज हो जाती है। ठीक है, तो राइट आंसर जाएगा option number A. Right answer क्या जाएगा मेरे प्यारों मैम? राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चा। अगला क्वेश्चन क्या है? कहता है in the eye colour, in the eye colour vision is affected by. My dear आपकी आंखों में कलर विजन यानी कि जो आप कलर रंग देखते हैं वो किसकी वजह से? कलर विजन मतलब क्या हो गया? कलर ब्लाइंडनेस। क्या हो गया? कलर ब्लाइंडनेस। तो आपको कलर ब्लाइंडनेस कौन से सेल के डैमेज होने से होता है? कोरोइड कोट से मैम, स्क्लेरोकोइड से, रोड से या कौन? तो माय डियर ना तो कोई कोट पाया जाएगा। आपको बताया रोड और कौन सेल को हम क्या बोलते हैं? फोटो रिसेप्टर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फोटो रिसेप्टर, फोटो रिसेप्टर बोलते हैं। अब इनमें से एक क्या कराता है? एक कराता है नाइट ब्लाइंडनेस, एक कराता है नाइट ब्लाइंडनेस, एक कराता है कलर ब्लाइंडनेस। बताओ जी नाइट ब्लाइंडनेस कौन कराएगा और कलर ब्लाइंडनेस कौन कराएगा? बस यही तो पूछा है। बताओ राइट आंसर क्या जाएगा? तो कौन सेल से क्या होगा माय डियर? कौन सेल इसका राइट आंसर जाएगा? कौन सेल से क्या होगा? कलर ब्लाइंडनेस। और रोड सेल से क्या हो जाएगा मैम? नाइट ब्लाइंडनेस, है ना। और रोड सेल आपकी आंखों में ज्यादा पाए जाते हैं as compare to cone cell, rod cell आपकी आंखों में ज्यादा पाए जाते हैं। चलिए अब हम देखते हैं मैम अगला क्वेश्चन क्या पाया जाएगा। Which of the following is the not important step of processing of tea leaves? My dear जब हम प-, जब हम प-, क्या करते हैं, टी लीव्स करते हैं, यानी कि मैम जब चाय की पत्तियों को सुखाते हैं तो कौन सा प्रोसेस इनमें से नहीं करते, ये आप मुझे बताएंगे। बताइए जी चाय की पत्ती सुखाने में कौन सा प्रोसेस नहीं किया जाता? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बताइए जिस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा।
चलिए बोलिए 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 मेरे प्यारों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा? जी हाँ, जल्दी जल्दी बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और इस प्यारे से क्वेश्चन का आपको प्यारा सा right answer my dear ma'am weathering. जी हाँ मैम, वेदरिंग जाएगा, जो आपका विदरिंग प्रोसेस है वो हम लोग नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है? Dehydration in human body is cause due to the loss of. आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन किसकी कमी से होता है? विटामिन्स की कमी से, नमक की कमी से, हार्मोन्स की कमी से या पानी की कमी से? बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा। आपकी बॉडी में, आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन किसकी कमी से होता है? व्हाट अ लवली क्वेश्चन, बहुत ही लवली क्वेश्चन है। और ऐसा ही एक डिहाइड्रेशन वाला क्वेश्चन कल भी आपके एग्जाम में आया था। जी हाँ, जो कल हमने एग्जाम का पार्ट पढ़ा था वहां भी आया था। तो डिहाइड्रेशन एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये आपके एग्जाम में आती है। बोलो मेरे प्यारो, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा? So my dear right answer जाएगा पानी, है ना, पानी रे पानी रे। चलो जी अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसका तो आंसर दे ही देंगे सब। अगला क्वेश्चन क्या है? लार्जेस्ट लिविंग बर्ड, बहुत वर्ल्ड बहुत प्यारा, और इस लार्जेस्ट लिविंग बर्ड का जो एग होता है उसको बोलते हैं वर्ल्ड लार्जेस्ट एग। क्या बोलते हैं? वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एग। क्या बोलते हैं? वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एग। क्या बोलते हैं? World's largest egg. अब बताइए, अब बताइए कि राइट आंसर क्या पाया जाएगा। जी हाँ, अब बताइए कि राइट आंसर क्या पाया जाएगा। चलो बोलिए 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 बच्चा लोग, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या पाया जाएगा? ऑस्ट्रिच। जी हाँ, राइट आंसर क्या आ जाएगा ma'am? Option number C, that is ostrich पाया जाएगा। अब आज की क्लास का सबसे आखिरी क्वेश्चन, जी हाँ आज की क्लास का सबसे आखिरी क्वेश्चन, जब भी टेस्ट ट्यूब बेबीज होते हैं तो टेस्ट ट्यूब बेबीज को पैदा करने का प्रोसीजर सबसे वन कौन सा होता है? द नंबर वन स्टेप. जी हाँ, टेस्ट ट्यूब बेबीज को जब हम क्या करते हैं मैम, हमें पता है एक टेस्ट, एक ट्यूब के अंदर स्पर्म्स को और उनको ओवास को हम लोग मिलाते हैं, है ना। तो अब बच्चा टेस्ट ट्यूब बेबीज के लिए कौन सा पॉइंट बिल्कुल सही दिया गया है? जी हाँ, egg is fertilise in uterus, बिल्कुल गलत। Embryo is complete its development in a test tube, बिल्कुल गलत। Embryo is place in uterus after two month, बिल्कुल सही। जी हाँ, दो महीने तक हम लोग टेस्टिंग करते हैं कि आपका एम्ब्रियो बनेगा और उसके बाद में हम लोग क्या करते हैं, दो महीने बाद उस एम्ब्रियो को यूट्रस के अंदर डाल दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तुम लोगों का बस चले ना तो एक पूरी ट्यूब के अंदर बच्चे को पैदा करवा दो, है तुम नालायक हो, दो महीने बाद उस बच्चे को यूट्रस में डाला जाएगा, ठीक है। तो मेरे घोचू हो, मेरे नालायक हो, मेरे कद्दू हो, याद रखना दो महीने बाद टेस्ट ट्यूब बेबी का जो टेस्ट ट्यूब बेबी, जो छुटकू सा बेबी होता है, दो महीने बाद माँ के गर्भ में मदर वोम में ट्रांसफर किया जाएगा, ठीक है।
आप बताइए कैसी लगी आज की क्लास? चलो बताओ जल्दी से आज की क्लास कैसी लगी। मैंने बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आप लोगों को कराए, जी हाँ, मैंने बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आपको कराए, जी हाँ। क्यों? क्योंकि बच्चा मेरा एक, एक ही मोटो है कि defence adda से मैक्सिमम सिलेक्शन CDS में जाने चाहिए, राइट राइट मैम। चलो आप बताओ जल्दी से क्लास कैसी लगी। और ये मैंने ओपन कर दिया है, लो पूरा ही गायब हो गया, बड़े पे जाते हैं। अड्डा 247 पे आप जाएंगे, यहाँ पे जाना आप ऑल कोर्सेज पे, देखो ऑल कोर्सेज पे आप जाएंगे, डिफेंस पे जाएंगे, CDS पे जाएंगे, ठीक है, गए लेकिन जा नहीं पाए, CDS अब ओपन होएगा, ये भी डबल डबल बार। देखो बच्चा आप लोगों के लिए क्या आ चुका है माय डियर, आप लोगों के लिए आ चुका है CDS का टारगेटेड बैच, और ये बैच जो है ये आपका फर्स्ट ऑफ मार्च से स्टार्ट हो रहा है। ये इसका प्राइस है। अब इस पर क्लिक करके आपको 77% का डिस्काउंट लेना है, तो आपको कोड लगाना होगा वाई फोर थ्री वन। क्या लगाना होगा? आपको कोड लगाना होगा वाई फोर थ्री वन, ठीक है। चलिए बताइए आगे। चलिए जी, अच्छा था मैम, जनरल नॉलेज बढ़ा, ठीक है। चलिए तो अगला सेशन जो आपका रहेगा वो रहेगा, आपको पता है कि मैं आपसे मिलती हूँ फिर सवा नौ बजे रात को मिलती हूँ, और डेली मैं मिला करूँगी आप लोगों से बारह बजे, ठीक है। और जो एनडीए वाले बच्चे हैं उनकी क्लास रहेगी छः बजे, जो एनडीए वाले बच्चे हैं उनकी क्लास रहेगी छः बजे, ठीक है। तो इतना हो गया, अब हम चलते हैं। और याद रखना CDS का नया बैच हमारा लॉन्च हो चुका है, जी हाँ, वन मार्च से स्टार्ट हो रहा है। और बच्चा लोग प्राइस 77% रिड्यूस हो जाएगा। कोड लगा लेना वाई फोर थ्री वन, कोड क्या लगाना, वाई फोर थ्री वन लगाना। और अभी के लिए हम चलते हैं, अब हम मुलाकात करेंगे रात को सवा नौ बजे। जब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय महाकाल।